धर्मनिर पेक्षता भारतिय लोकतांत्रिक गनराज्यकी आत्मा है। भारतिय सम्विधान बहुत साफ शब्दों में कहता है कि हर व्यक्ति को स्वतंत्र रूप से अपना धर्म मानने, उसका पालन करने और उसका प्रचार करने का समान अधिकार है। दूसरे धर्म से कमतर नहीं आख सकते। जैसा कि हमारे पहले प्रधान मंत्री पंडित जवाहर लाल नहरु अक्सर कहते थे। भारतिय धर्मनिर पेक्षता का मतलब है धर्म और राज्य को अलग रखना। इस अलगाव को बनाए रखने की हमारी एक मजबूत परमपरा भी है। हाला कि हाल ही में धर्म और राज्य को अलग रखने वाली लेकर लगातार धुंधली होती जा रही है। यह उस समय से एक बड़ा विचलन है जब हमारे समवैधानिक पदाधिकारियों को धार्मिक आयोजनों में भाग लेने से आगाह किया गया क्योंकि इससे एक धर्म निर्पेक्ष राज्य के रूप में हमारी साख पर असर पड़ेगा। अब हम ऐसे समय में आ गए हैं जब देश में किसी धार्मिक पूजा स्थल के उद्धाटन का जश्न एक राज्य प्रायोजित कार्यक्रम की तरह मनाया जा रहा है। हमें से अधिकांश को ट्रस्ट के प्रभारी द्वारा अनुष्ठान में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया गया है। हमने इस देश के समविधान को बनाए और बचाय रखने की प्रतिग्या की है। और इसलिए आए हम अपनी समविधानिक जिम्मेदारियों को बरकरार रखते हुए इस कार्यक्रम में भाग लेने से इनकार करके समविधान के धर्मनिर्पेक्ष चरित्र के प्रती अपनी प्रतिबधता की पुष्टी करें। इसे धार्मिक भाशाई और क्षेत्रिय विविधताओं से परे भारत के सभी लोगों के बीच सद्भाव और भाईचारे की भावना को बढ़ावा देने के अवसर के रूप में देखा जाना चाहिए। आशा है कि भारत वैग्यानिक स्वभाव, मानवतावाद और जाच और सुधार की भावना के आधार पर विक्सित और सम्रिध हो।